ये है FireBoltt Sphere और ये है NoiseFit Force और दोनों स्मार्ट वॉचेस रगेड डिज़ाइन के साथ आती है, इसीलिए काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी इन दोनों स्मार्ट वॉचेस के कंपैरिजन वीडियो के लिए। तो आ गया यार आपका भाई, बेफिक्र रहो, आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी यहाँ पे और एंड तक आप लोग एक डिसीजन ले लोगे कि आपको इन दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए। ज़्यादा देरी ना करते हुए फटाफट चलते हैं, कंपेरिजन स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में से कौन सी ज़्यादा बेटर निकल कर आती है और कौन सी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का प्राइस भी ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा। इस टाइम पे थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की आप लोगों को NoiseFit Force मिल जाएगी अमेज़न पर और टू ट्रिपल नाइन की लॉन्च हुई है यहाँ पे FireBoltt Sphere. बाद में इसका प्राइस भी पैंतीस सौ या चार हज़ार रुपये हो जाने हैं। तो देखते हैं ये दोनों स्मार्ट वॉचेस अपने अपने प्राइस को जस्टिफाई करते हैं नहीं। कंपैरिजन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा यार, चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार, व्यूज तो सही आ रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को अभी कभी लाइक करो, बाद में भूल जाते हो। तो दोनों ही स्मार्ट वॉचेज यहाँ पे सर्कुलर डायल के साथ आती है। दोनों का जो डिज़ाइन है वो फुल्ली रगेड देखने को मिलता है और दोनों की मैंने टेस्टिंग भी करी है, वैसे वो इनके आप रिव्यू वीडियो पे जाके चेकआउट कर सकते हो। दोनों स्मार्ट वॉचेज में दो बटन दिए गए हैं। NoiseFit Force में आपको एक क्राउन भी मिल जाता है जो कि वर्किंग है। इसके अलावा दोनों में ही एक साइड माइक दूसरी साइड स्पीकर प्रोवाइड किया गया है, क्योंकि दोनों ही स्मार्ट वॉचेज कॉलिंग फीचर के साथ आती है। NoiseFit Force में छोटा सा रिंग जो आप देख रहे हो अपर साइड में वो मेटल का देखने को मिलता है, जबकि FireBoltt का फ्रेम जो है वो मेटेलिक दिया गया यहाँ पे और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मार्ट वॉच बना देती है। इसके अलावा दोनों में ही प्लास्टिक का यूज़ किया गया और दोनों की प्लास्टिक की क्वालिटी ज़बरदस्त है, बट ड्यूरेबिलिटी के मामले में FireBoltt Sphere बहुत आगे निकल जाती है NoiseFit Force से। वही बात की जाए यहाँ पे इनके स्ट्रैप्स की, तो 22 mm का स्ट्रैप आप लोगों को NoiseFit Force में देखने को मिल जाता है और इसकी क्वालिटी ठीक ठाक है क्योंकि डस्ट को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं इसके स्ट्रैप। 23 mm का स्ट्रैप आप लोगों को FireBoltt Sphere में देखने को मिलता है और इसकी क्वालिटी ज़बरदस्त लगी है मुझे। मैंने इसके रिव्यू वीडियो में भी ये बात कही थी और यहाँ पे डस्ट एंड ऑल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। तो बिल्ड एंड डिज़ाइन के मामले में क्लियरली यहाँ पे FireBoltt Sphere विनर निकल कर आती है और ऑब्वियस है यार ये military grade certified smart watch भी है। बात करते हैं इनकी यूआई परफॉर्मेंस के बारे में, तो दोनों को अच्छा खासा टाइम हो चुका है। फोर्स को तो ऑलमोस्ट मुझे 20-25 दिन हो चुके हैं और 3-4 दिन हो चुके हैं मुझे यहाँ पे FireBoltt Sphere को यूज़ करते हुए। यूआई में मैंने अभी तक दोनों में से किसी के भी कोई दिक्कत फेस नहीं करी है। फोर्स में फीचर्स कम होने की वजह से थोड़ी ज़्यादा स्मूथ लगेगी आपको, बट ऐसा नहीं है कि स्फेयर में कोई लैग जैसा इशू फेस करोगे। हाँ, बट उतनी ज़्यादा स्मूथनेस नहीं मिलेगी जितने की फोर्स में देखने को मिलती है। तो 19-20 का आप यहाँ पे फ़र्क कह सकते हो, बट यहाँ आप तंग नहीं आओगे, इरिटेट नहीं होगे कि यार पता नहीं क्यों हैंग हो रही है स्मार्ट वॉच, तो वो चीज़ देखने को नहीं मिलेगी जैसा कि आप लोगों को नॉइज़ की स्मार्ट वॉचेज में अक्सर देखने को मिलती है।
अब आते हैं इनके फीचर्स एंड डिफरेंसेस पे। तो सबसे पहले मैं इनके सिमिलर फीचर्स के बारे में बात करना चाहूँगा। इन दोनों ही स्मार्ट वॉचेस का डिज़ाइन तो मैंने आप लोगों को बताया कि रगेड डिज़ाइन देखने को मिलता है। दोनों ही अपने अपने प्राइस को बिल्ड क्वालिटी में जस्टिफाई करती है। बाकी यहाँ पे दोनों में ही आप लोगों को ब्लूटूथ कॉलिंग जैसे तगड़े फीचर्स भी मिल जाते हैं। इसके अलावा हेल्थ ट्रैकर्स में heart rate, S P O two, sleep monitoring, breath mode और बीपी मॉनिटर जैसे बेहतरीन फीचर्स भी दिए गए हैं। बेसिक फीचर्स में कैमरा कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल और वेदर का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके अलावा find my phone, do not disturb और टॉर्च जैसे अच्छे फीचर्स भी मिलते हैं। तो अब बात करते हैं NoiseFit Force किन चीज़ों में FireBoltt Sphere से आगे निकल जाती है। सबसे पहले यहाँ पे 100 स्पोर्ट्स मोड मिल जाएंगे। फायरबोल्ट में आप लोगों को सिर्फ 22 स्पोर्ट्स मोड ही दिए गए हैं। एक्यूरेसी के मामले में फायरबोल्ट ज़्यादा बेटर है। इसके अलावा NoiseFit Force में आपको वॉइस असिस्टेंट, गेम्स और डिजिटल क्राउन मिल जाता है और ये सारी चीज़ें FireBoltt Sphere में मिसिंग है। अब बात करते हैं FireBoltt Sphere कहाँ कहाँ आगे निकल जाती है NoiseFit Force से। तो सबसे पहले स्फेयर में आप लोगों को 1.6 इंच की डिस्प्ले मिलती है। नॉइज़ में 1.32 इंच की ही डिस्प्ले दी गई है, थोड़ी छोटी है, 1.39 होती तो ज़्यादा बेटर रहता। और यहाँ पे स्फेयर की थोड़ी ज़्यादा ही बड़ी है, इसकी भी 1.43 होती या 5 होती तो ज़्यादा बेटर रहता। इसके अलावा यहाँ पे आपको दोनों में ही पीक ब्राइटनेस 550 निट्स की देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इंडोर आउटडोर कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी यार स्फेयर में आपको 60 हर्ट्ज की डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है, बट नॉइज़ में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोनों स्मार्ट वॉचेज में आप लोग कस्टम वॉच फेसेस लगा सकते हो और दोनों की कस्टम वॉच फेस की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त लगी यार। बाकी आउटडोर में मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है दोनों को पहनकर, तो विजिबिलिटी को लेकर ऐसा कोई भी दिक्कत फेस अभी तक नहीं करी है। इसके अलावा बेटर बिल्ड क्वालिटी मिल जाएगी आप लोगों को, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। FireBoltt Sphere में I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट भी मिलती है, जो कि I P sixty seven ही दी गई है यहाँ पे NoiseFit Force में। स्पोर्ट्स रिकॉर्ड जैसे अच्छे फीचर्स भी दिए गए हैं FireBoltt Sphere में, जबकि ये फीचर नॉइज़ फोर्स में मिसिंग है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग को कैलेंडर मिल जाता है और इस प्राइस रेंज में बहुत ही कम वॉचेज में देखने को मिलता है, जो FireBoltt Sphere में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा 6 मेन्यू स्टाइल भी प्रोवाइड किए हैं, 2 मेन्यू स्टाइल मिलते हैं आपको फोर्स में। और एक काफ़ी बढ़िया फीचर लगा मुझे स्फेयर का, जो कि है नाइट मोड। रात में यूज़ करते वक्त इसको आप नाइट मोड में डाल सकते हो, तो ये बहुत सही चीज़ है। इसके अलावा लैंग्वेजेस का भी सपोर्ट मिल जाता है स्फेयर में। ये दोनों ही चीज़ें फोर्स में मिसिंग है। तो ये थे इनके कुछ फीचर्स एंड डिफरेंसेस। होप करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। एक्यूरेसी पे आते हैं तो इन दोनों स्मार्ट वॉचेस को पहनकर मैंने इनका हार्ट रेट टेस्ट किया यार और कंपेयर किया अपने ऑक्सीमीटर से। एट दी एंड जो रिजल्ट निकल कर आता है, एक रीडिंग का ही फर्क देखने को मिलेगा आपको दोनों स्मार्ट वॉचेस में। जिसकी रीडिंग ज़्यादा मैच हो रही है वो है FireBoltt Sphere। अभी भी आप देख सकते हो ऑक्सीमीटर से सेम टू सेम रीडिंग यहाँ पे मैच हो जाती है। इसके अलावा इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का मैंने एस पी ओ टू भी चेकआउट किया, यहाँ पे दोनों ही उन्नीस बीस काम करती है। कभी स्फेयर प्रॉपर रीडिंग देती है तो कभी फोर्स। अभी आप देख सकते हो फोर्स की रीडिंग ज़्यादा मैच हो रही है ऑक्सीमीटर से और स्फेयर की सिर्फ एक रीडिंग ही पीछे रहती है। तो यहाँ पे दोनों ही एक्यूरेसी के मामले में बढ़िया काम कर रही है, बट रिलायबल यहाँ पे दोनों में से कोई सी भी नहीं है। आइडिया लेने के लिए आप स्फेयर का यूज़ कर सकते हो, इसका तो मत करना है क्योंकि इसमें एक तो डेडिकेटेड सेंसर्स नहीं है, हवा वगैरह में भी ये कभी-कभी रीडिंग दे देती है। बाकी फुल्ली रिलायबल किसी भी स्मार्ट वॉच में मत रहा करो, सीरियस सिचुएशन में डॉक्टर से ही कंसल्ट किया करो।
कॉलिंग क्वालिटी की बात करूँ तो मैं यहाँ पे कॉलिंग क्लिप्स लगा देता हूँ जो मैंने इनकी ऑलरेडी टेस्ट कर रखी है, वो आप लोग पहले देख लो। हेलो,
हाँ भाई हाँ बोलो हेलो हेलो।
आवाज़ आ रही है मेरी?
बड़ी तेज आ रही है बताओ क्या हुआ?
मुझे अभी काफ़ी लाउड आ रही है यार। एक स्मार्ट वॉच आई थी फायर बोल्ट की, FireBoltt Sphere करके, रगड स्मार्ट वॉच है, उसी से कॉल कर रहा था।
अच्छा भाई। अच्छा भाई हाँ आवाज़ तो सही आ रही है भाई।
मेरे बराबर में दो तीन लोग बात कर रहे हैं, उनकी आवाज़ आ रही है क्या?
तो मुझे तो किसी की आवाज़ नहीं आ रही तुम्हारे सिवा।
अच्छा चलो ठीक है, यही पूछ रहा था।
तेरे बिना चलो ठीक है भाई ओके।
ओके। हेलो, आवाज़ आ रही है भाई?
हाँ आ रही है मैं क्या फोन उठा के बोलते क्यों नहीं यार इतनी देर बाद बोला तुम।
अरे यार वो कुछ कर रहा था, वॉल्यूम कम थी वॉच की। आवाज़ सही आ रही है क्या?
हाँ सही आ रही है बहुत से कर रहे हो क्या?
हाँ वही तो बताया, बहुत सही वॉल्यूम अप कर रहा था तो इसलिए टाइम लग गया। सही आवाज़ आ रही है? ऐसे बैकग्राउंड की ज़्यादा आवाज़ तो नहीं आ रही?
नहीं बैकग्राउंड की तो आ रही है आवाज़ ऐसा लग रहा है भीड़ में कहीं खड़े हो यार।
हाँ मैं बाहर आया हुआ हूँ, आउटडोर पार्क में हूँ मैं।
अच्छा। हाँ आवाज़ तो लाउड आ रही है वैसे कोई दिक्कत नहीं है।
चलो ठीक है, यही पूछ रहा था, मुझे तो सही आ रही है वैसे। होप करता हूँ आप लोगों को कॉलिंग क्वालिटी का एक अंदाज़ा मिल गया होगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोगों को किसकी अच्छी लगी। मुझे इसकी काफ़ी ज़्यादा लाउड लगी और बहुत क्लियर भी लगी है। तो यहाँ पे मेरे लिए जो विनर है वो है FireBoltt Sphere. यार इन दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में कुछ कॉन्स भी है जो कि बताने ज़रूरी है, और मुझे ऐसा लगता है कि कॉन्स तो बताने ही चाहिए ताकि यूज़र्स को, व्यूअर्स को थोड़ी आसानी हो स्मार्ट वॉच पिक करने में। तो सबसे पहले NoiseFit Force के कॉन्स के बारे में बात करना चाहूँगा। इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को स्क्रीन टाइम इंक्रीज करने का कोई ऑप्शन नहीं मिलता, सिर्फ फाइव सेकंड का यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है। ना तो आप ऐप से इंक्रीज कर सकते हो और ना ही स्मार्ट वॉच से। सेकंड कॉन इसका है स्ट्रैप। स्ट्रैप की क्वालिटी बेकार है यार, डस्ट को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसके अलावा रगेड स्मार्ट वॉच होने के बाद भी सिर्फ I P sixty seven की ही रेटिंग मिलती है। NoiseFit Force में I P sixty eight at least होना चाहिए था। और लास्ट यार जो क्या है एक्यूरेसी, कभी कभी ये हार्ट रेट एस पी ओ में अच्छी एक्यूरेसी प्रोवाइड नहीं करती है और साथ ही साथ स्पोर्ट्स मोड में तो बिल्कुल ही घटिया एक्यूरेसी रहती है इस स्मार्ट वॉच की। अब बात करते हैं कि FireBoltt Sphere में क्या क्या कॉन्स हैं। तो सबसे पहले यार जो इसका डायल साइज है वो काफ़ी बड़ा लगा मुझे, मतलब थिन रिस्ट वालों के लिए ये स्मार्ट वॉच नहीं है, बहुत ज़्यादा बल्कि लगेगी उनके हाथों में। मीडियम या गोरिल्ला रिस्ट वालों पे ये ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। तो ये एक तरीके से प्रेफर करता है, कुछ लोगों के लिए कौन है कुछ लोगों के लिए नहीं है, बट मेरे हिसाब से साइज़ थोड़ा छोटा होता तो ज़्यादा बेटर रहता, ज़्यादा लोग इसको पहन पाते। सेकंड कॉन जो है वो है क्यूब वॉच प्रो, इसकी एप्लीकेशन वो थोड़ी सी इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, अभी वो इतनी ज़्यादा इंप्रूव नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे कोई वॉइस असिस्टेंट नहीं मिलता, मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में वॉइस असिस्टेंट तो प्रोवाइड करना चाहिए था। तो ये कुछ तीन कॉन्स थे FireBoltt Sphere में और चार पांच कॉन्स थे NoiseFit Force में। तो ये मैंने आप लोगों के सामने रख दी ताकि आप लोगों के लिए डिसीजन लेना आसान हो जाए। अब आते हैं कंक्लूजन पे और बात करते हैं आपको इन दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए। देखो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, लॉन्च प्राइस FireBoltt Sphere का सिर्फ तीन हज़ार है और ये आप लोगों को NoiseFit Force आप लोगों को अमेजोन पर पैंतीस सौ रुपये की मिलेगी इस टाइम। मेरे हिसाब से अगर आप लोगों की रिस्ट मीडियम या गोरिल्ला है तो डेफिनेटली FireBoltt Sphere से अच्छा ऑप्शन नहीं है इस टाइम कोई। बहुत ही ज़बरदस्त स्मार्ट वॉच है ये हर चीज़ में। अगर आप लोगों की रिस्ट काफ़ी ज़्यादा पतली है और थिन है तो NoiseFit Force के साथ जा सकते हो, लेकिन थिन रिस्ट पे तो ये भी थोड़ी सी बड़ी ही लगेगी, इतनी ज़्यादा छोटी नहीं लगने वाली है, बट उनका काम चल जाएगा।
बाकी इन दोनों में से क्लियरली जो विनर है यहाँ पे वो FireBoltt Sphere है। आप लोगों के सामने भी सारी चीज़ें इसलिए रखी है ताकि आप लोग भी खुद एक डिसीजन ले पाओ, और मैंने जितना इनको यूज़ किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे विनर चूज़ किया है। इसके अलावा दोनों स्मार्ट वॉचेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर इंटरेस्टेड हो तो वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस यार ये थी आज की वीडियो, होप करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब तो करके जाना यार। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।